आज की इस न्यू वीडियो में चलिए जानते हैं आज की इस वीडियो में SBI PO का न्यू वैकेंसी जो आया हुआ है, इसका आपको इसमें कंप्लीट डिटेल्स बताएंगे।
Welcome to Cyber Wale.
जिसमें सबसे पहला क्वेश्चन ये रहेगा कि ये टोटल पोस्ट कितना है, इसमें रेगुलर वैकेंसी और बैकलॉग वैकेंसी क्या है, इसका में क्या-क्या Documents लगेगा, इसको फॉर्म कौन-कौन भर सकते हैं, इसके लिए क्या eligibility क्राइटेरिया रहेगा, और इसमें जो आपको कवर होगा प्री एग्जामिनेशन ट्रेनिंग क्या होता है, नंबर ऑफ चांस जो होता है, इसमें क्या करता है बहुत सारे स्टूडेंट अपना नंबर ऑफ चांस भर सक-, भर देता है चार बार तीन बार, तो इसमें कौन नंबर ऑफ चांस भरेगा और कौन नहीं भरेगा ये भी आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। अगर जिसके पास लेफ्ट थंब नहीं है तो वो क्या अपलोड करेगा इसमें, अगर, और हैंड राइटिंग डिक्लेरेशन क्या होता है वो कैसे लिखना है, और सबसे महत्वपूर्ण बात ओबीसी कैटेगरी जो है ओबीसी कैटेगरी को रिजर्वेशन नहीं दिया जाएगा, क्यों नहीं दिया जाएगा और ओबीसी में क्या करना होगा रिजर्वेशन के लिए, किसको मिलेगा, आपको इसके बारे में भी इस वीडियो में जानकारी मिलेगी। और ईडब्ल्यूएस को कौन सा फाइनेंशियल ईयर का लगाना है ईडब्ल्यूएस जो वैलिड माना जाएगा सर्टिफिकेट को, और इसका क्या सैलरी रहेगा, क्या इसमें जॉब के दौरान कितना, अ, सैलरी मिलेगा, ये सारा सब कुछ आपको इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल्स मिलेगा। तो दोस्तों अगर इन्फॉर्मेशन अगर अच्छा लगे, लगे हैं तो इस तरह का और भी इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर ले ताकि आप तक पहले इन्फॉर्मेशन पहुंचे। चलिए जानते हैं दोस्तों, सबसे पहले इसका जो बात करते हैं वैकेंसी की, तो सबसे पहले इसकी eligibility क्राइटेरिया की बात कर लेते हैं। जो भी कैंडिडेट ग्रेजुएशन पास है, किसी भी, अ, ये, किसी भी आप अगर डिसिप्लिन से हो, जैसे कि आप मान लीजिए कि मेडिकल भी किए हैं या इंजीनियरिंग किए हैं या B A B S C B com, आपका कोई भी डिसिप्लिन हो तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, ग्रेजुएशन पास है। अगर आप ग्रेजुएशन पास नहीं हैं तो भी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, लेकिन उसका एक शर्त है, आप यहाँ पर notification देखिए सही से मेंशन किया हुआ है कि जो, अ, फाइनल ईयर या फाइनल सेमेस्टर में होगा ग्रेजुएशन में, it means जिसका ग्रेजुएशन जो है 31/12/2023 तक कंप्लीट हो जाएगा, वो कैंडिडेट भी, वो स्टूडेंट जो है इस फॉर्म को भर सकता है। यहाँ पे मेंशन किया हुआ है ग्रेजुएशन इन, यहाँ पे देख सकते हैं फाइनल ईयर या semester of graduation also, uh, apply provisionally, इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और आपको इसमें जो भी यहाँ पर डिसिप्लिन के बारे में दिया गया है, ठीक है। और उसके बाद आपका इसमें age limit की बात किया जाए तो age limit जो होगा इसमें 21 से कम नहीं होना चाहिए। It means कि आपका डेट ऑफ बर्थ 1/4/2002 से दो से आपका ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और एक चार दो हज़ार तेईस तक में आपका जो है थर्टी ईयर आपको काउंट्स किया जाएगा, यानी मैक्सिमम एज जो होगा वो आपको थर्टी ईयर्स और मिनिमम जो है इक्कीस साल रहेगा, ठीक है। और उसके बाद आपको अगर आप जिस टाइम फॉर्म भरेंगे ना उस टाइम एक कैलकुलेशन परसेंटेज होता है, तो उस टाइम आपको ध्यान देना है। अगर आपका मान लीजिए कुछ इस तरह से परसेंटेज आएगा 59.990, तो उसको आपको डायरेक्ट सिक्स ज़ीरो काउंट किया जाएगा, तो आप सिक्स ज़ीरो लिखेंगे। अगर इस तरह से आएगा तो वो मैं आपको दूसरे वीडियो में जब फॉर्म भरेंगे सारा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप, तो वो उसमें आपको कवर कर देंगे। और इसमें अगर रिजर्वेशन कैटेगरी की बात किया जाए तो जिसमें एससी को जो है पाँच साल की रिलैक्सेशन, ओबीसी में रिलैक्सेशन मिलेगा, लेकिन एनसीएल वालों को मिलेगा। नॉन क्रीम लेयर सर्टिफिकेट जो होता है, जो ओबीसी में एनसीएल के अंतर्गत आता है उसको तीन साल का मिलेगा। और पर्सन विथ डिसेबिलिटी या बेंचमार्क जो होता है उस सब के लिए एससी में फिफ्टीन, ओबीसी में थर्टीन और जनरल वाला में टेन मिलेगा, ठीक है। चलिए इस अब ये जान लेते हैं सेकेंड क्वेश्चन जो था कि क्या होता है रेगुलर और बैकलॉग वैकेंसी, ठीक है। तो रेगुलर वैकेंसी में आप देख सकते हैं यहाँ पे जो कैटेगरी वाइज डिवाइड किया गया है, टोटल टू थाउजेंड जो है दो हज़ार पोस्ट है करेंट। और बैकलॉग में यहाँ पे देखिए बैकलॉग जो है एच I L D यहाँ पे ट्वेंटी है और सिक्सटीन है, ठीक है। तो इसमें थर्टी सिक्स जो है आपको इसमें वैकेंसी मिल दिखाई देगा, थर्टी सिक्स आपको बैकलॉग में, ठीक है। तो बैकलॉग में क्या वो भर सकता है नॉर्मल जो, जो नॉर्मल स्टूडेंट है? नहीं। तो बैकलॉग में जो है कौन फॉर्म भरेगा? अगर नॉर्मल है आप तो इसमें सिर्फ आप करेंट वैकेंसीज होगा उसमें आप अप्लाई करेंगे, और बैकलॉग वैकेंसी में वो अप्लाई करेगा जो एक इस कैटेगरी से बिलोंग करेगा। It means ये क्या होता है, वी आई एच आई और एल डी डी क्या होता है ये, चलिए जानते हैं। इसके ये जो होता है एक तरह का डिसेबिलिटीज़ में रखा गया, काउंट किया गया, यहाँ पर देख सकते हैं P W B D categories under section D and E section. इसमें आपको ये सारा सब कुछ जैसे specific learning disabilities, mental illness, M I और autism spectrum disorder, A S D, multiple disabilities जैसे L D H I P I, और ये सब जो कैंडिडेट होगा ये दोस्तों दोनों कैटेगरी के दोनों जैसे करंट वैकेंसी और बैकलॉग वैकेंसी इसमें दोनों के लिए एलिजिबल होगा, वो दोनों में फॉर्म भर सकता है, ठीक है। अगर नॉर्मल जो स्टूडेंट होगा वो इस सिर्फ करंट में भरेगा। इसमें भी 2000 पोस्ट है जो अच्छा खासा पोस्ट है तो इसमें भरें। और आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें क्या क्या Documents लगेगा, तो Documents जो लगेगा, एक आपका फ़ोटो रहेगा, सिग्नेचर रहेगा, लेफ्ट थंब और left LTI left thumb रहेगा, और आपका इसमें एक हैंड राइटिंग डिक्लेरेशन रहेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं दिया हुआ है। तो हैंड राइटिंग डिक्लेरेशन में क्या लिखना है, हैंड राइटिंग में यहाँ पे देख सकते हैं। अगर आप हैंड राइटिंग डिक्लेरेशन में यहाँ पे आई है, यहाँ पे आप अपना नेम लिखेंगे, जैसे मेरा नाम मनीष है तो आई मनीष, डी यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डाल देना है अपना, और here declare that all the information submitted में सेम टू सेम ये जो है आपको यहाँ तक लिख देना है। बस यहाँ पे नेम और डेट ऑफ बर्थ पेस्ट कर देना है, बाद बाकी सेम रहेगा। अगर आपके पास क्वेश्चन ये भी था कि अगर लेफ्ट थंब नहीं है तो क्या अपलोड करेंगे, अगर लेफ्ट थंब नहीं है तो उस केस में आप यहाँ पे राइट थंब जो है वो आप अपलोड करेंगे, राइट थंब इम्प्रेशन, ठीक है। और आपका नेक्स्ट क्वेश्चन था कि ओबीसी और ओबीसी में रिजर्वेशन क्यों नहीं मिलेगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, इसमें यहाँ पे देखिए दिया हुआ, स्पष्ट किया हुआ है, the OBC candidate coming in cream layer are not, जो आप क्रीम लेयर में होगा, not entitled to the OBC reservation, they should indicated their category as general. यानी कि अगर जो कैंडिडेट ओबीसी होगा लेकिन उसका अगर क्रीम लेयर में होगा, यानी नॉन क्रीम लेयर नहीं होगा, तो उस कैंडिडेट को जनरल में काउंट किया जाएगा, ना कि ओबीसी एनसीएल वाले में, ठीक है। और एनसीएल रहेगा तभी उसको बेनिफिट्स मिलेगा ओबीसी कैटेगरी का। और the OBC candidate claiming reservation under OBC category must produce OBC non cream layer certificate based on the income. और ये आपका जो फाइनेंशियल होगा बाईस तेईस पे होगा, ठीक है, आपका ओबीसी एनसीएल जो बनेगा। अब इसमें जो बेनिफिट ईडब्ल्यूएस जो है, ईडब्ल्यूएस में भी वही चीज़ होगा, जो फाइनेंशियल ईयर रहेगा बाईस तेईस रहेगा, लेकिन ये तेईस चौबीस का बनेगा, ठीक है, ईडब्ल्यूएस वाला। और एससी जो कास्ट सर्टिफिकेट रहेगा आपको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से, एससी एसटी जो कैंडिडेट होगा उसका तो बना होना चाहिए, ठीक है। और आपका नेक्स्ट क्वेश्चन होगा कि नंबर ऑफ चांस, ठीक है। तो नंबर ऑफ चांस की बात किया जाए तो इसमें नंबर ऑफ चांस कैसे इसमें दिया जाएगा, तो कैसे इसमें फिलअप करेंगे नंबर ऑफ चांस। तो दोस्तों यहाँ पे आ जाइए और यहाँ पे देखिए नंबर ऑफ चांस क्या होता है, ठीक है। नंबर ऑफ चांस यहाँ पे देखिए, जैसे कि आपको दिया हुआ है एग्ज़ाम जो है आप कितना बार दे सकते हैं, जैसे जनरल ईडब्ल्यूएस से है तो आपको जो मैक्सिमम नंबर ऑफ चांस मिलता है चार ही मिलता है। अगर आप जनरल में ईडब्ल्यूएस है, पीडब्ल्यूडी में पीडब्ल्यूडी है लेकिन जनरल कैटेगरी से है, और ईडब्ल्यूएस है लेकिन पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट में आता है, तो उसमें आपको सात बार दिया जाता है। उसी तरह से अगर ओबीसी है तो उसमें आपको सात, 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 अ, सात बार चांस दिया जाएगा। और उसी तरह से अगर ओबीसी में भी आपको वो मिलेगा। और एससी एसटी के लिए नॉन रिस्ट्रिक्शन है, उसका जो है रिस्ट्रिक्शन नहीं लगाया गया पीडब्ल्यू में।
ठीक है। तो इसमें कैसे ये लिखा जाएगा, जैसे कोई फॉर्म जो भरते हैं तो उसमें क्या करते हैं, नॉर्मली दो बार तीन बार जैसे प्रीलिम्स एग्जाम दिया डाल दिया, तो वो नहीं करना। अगर आप यहाँ पे देख सकते हैं क्लियरली मेंशन किया हुआ है, candidate who have already appear maximum number of permissible chance are not eligible to the apply. अगर आप इससे अगर ज़्यादा चांस अगर आप अप्लाई कर दिए हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं होगा। और यहाँ पे कैसे मानेगा कि एलिजिबल हैं या नहीं है, कितना बार आप दिए हैं चांस, तो यहाँ पे देख सकते हैं अगर आपने प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन दिए हैं खाली तो वो चांस नहीं काउंट किया जाएगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए अभी फॉर्म निकला है प्रीलिम्स का SBI PO का, अगर आप ये फॉर्म भरेंगे, ठीक है, तो आपको ये काउंट नहीं किया जाएगा। जब ये प्रीलिम्स पास कर जाएंगे और मेंस का जब एग्ज़ाम देंगे तो आपको उसमें काउंट करना है कि हमने एक बार चांस लिए हैं, ठीक है। प्रीलिम्स आप चाहे चार बार पाँच बार छः बार दीजिए, उसको काउंट नहीं किया जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है preliminary examination will not be counted as a chance, appearing in mains examination will be conducted as the chance, okay. और आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ये जो है आपका प्री एग्जामिनेशन ट्रेनिंग क्या होता है। तो यहाँ पे आ जाइए दोस्तों, प्री एग्जामिनेशन ट्रेनिंग क्या है। प्री एग्जामिनेशन ट्रेनिंग जो होता है एक तरह का ट्रेनिंग दिया जाता है जो आपको एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर कराया जाता है। जैसे यहाँ पे भी पटना में बहुत सारा जगह सेंटर, जैसे एन कॉलेज हो गया और सभी अलग अलग जगह जो है गवर्नमेंट ये चीज़ जो है फैसिलिटी दे रही है, जैसे एस सी एस टी हो गया, ओ बी सी और माइनॉरिटी कैटेगरी का हो गया, इस सब के लिए जो होता है ट्रेनिंग दिया जाता है। जैसे बी पी एस सी सब के लिए भी देता है, उसी तरह से एस एस सी में भी मिल रहा है, एसएससी बैंकिंग का भी दिया जाता है, जिसमें आप जो है एक तरह से आपको कुछ दिन का पढ़ाया जाएगा उसमें, और आप उस समय जब फॉर्म भरेंगे तो उसमें आपको एक ऑप्शन आएगा प्री ट्रेनिंग के लिए, आप वहाँ पर यस कर देंगे तो आपको वहाँ पे बुलाया जाएगा। आपके नज़दीक में जो सेंटर होगा आप वो डिस्ट्रिक्ट चूज कर लेंगे और वो सेंटर चूज कर लेंगे, आपको वहाँ पे बुलाया जाएगा और वहाँ पे आपको एक ऑनलाइन मैसेज में आ जाएगा लेटर, और उसके थ्रू आप जाएंगे, वहाँ पे आपको ट्रेनिंग दिया जाएगा एग्जामिनेशन से पहले, ठीक है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन था कि ई डब्ल्यू एस में कौन सा ईयर रहना चाहिए, तो इसमें बाईस तेईस का रहेगा लेकिन तेईस चौबीस का बनेगा, ठीक है। अब इसका नेक्स्ट जो क्वेश्चन था कि इसका सैलरी क्या होगा, तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं सैलरी की बात किया जाए तो इसमें जो आपको बेसिक पे स्टार्टिंग सैलरी जो है forty one thousand nine hundred sixty, ठीक है। और इसमें भी आपको इसमें जैसे कि D H R A C C ये सब भी अलग से रहेगा इसमें, ये सारा सब कुछ जो कि बहुत ही अच्छा खासा सैलरी है। और इसका मैक्सिमम अगर बात किया जाए तो अच्छा खासा चल जाएगा, इसमें एक लाख प्लस हो जाएगा पाँच छः साल के बाद, ठीक है।
और इसमें आपको जो कोई डाउट हो दोस्तों तो आप अपने यहाँ पे नीचे कमेंट बॉक्स है, आप उसमें जाएंगे, कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं सारा कमेंट्स पढ़ता हूँ और आपको उसका आंसर भी दिया जाएगा, ठीक है। तो आप लोग को घबराने की नहीं है, कहीं भी कोई दिक्कत हो आप हमें बताएं, क्योंकि मुझे एक्सपीरियंस है इस चीज़ का, फॉर्म भरने का पाँच से छः साल का, तो आप लोग को कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। ये सारा सब कुछ तो कवर हो गया। अगर इसका जो आप थोड़ा सा एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में बता देते हैं। एग्ज़ाम पैटर्न जो होगा इसका एक फर्स्ट होगा प्रीलिम्स जो नवंबर में होगा 2023 को, और इसका होगा दूसरा मेंस एग्ज़ामिनेशन होगा जो दिसंबर 2023 में होगा, और उसके बाद तीसरा जो होगा साइकोमेट्रिक टेस्ट और ग्रुप एक्सरसाइज टेस्ट और इंटरव्यू होगा जो आपको जनवरी फरवरी 2024 में लिया जाएगा और डिक्लेरेशन कर दिया जाएगा 2024 तक, ठीक है। चलिए इसका थोड़ा सा एग्ज़ाम पैटर्न देख लेते हैं और सब्जेक्ट देख लेते हैं क्या क्या है इसका, ठीक है। इसका एग्ज़ाम पैटर्न जो है प्रीलिम्स होगा। प्रीलिम्स में क्या होगा, हंड्रेड मार्क्स का जो होगा, हंड्रेड मार्क्स का कंडक्ट किया जाएगा ऑनलाइन एग्ज़ाम, ठीक है। जो जिसमें जो होगा तीन पेपर होगा, एक इंग्लिश लैंग्वेज होगा तीस मार्क्स का, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड होगा पैंतीस मार्क्स का, और रीजनिंग एबिलिटी होगा वो पैंतीस मार्क्स का। टोटल जो है सॉरी पैंतीस पैंतीस सत्तर और तीस ये क्वेश्चन रहेगा, टोटल हंड्रेड क्वेश्चन रहेगा और हंड्रेड मार्क्स, यानी एक क्वेश्चन जो होगा आपका एक मार्क्स का रहेगा, और सब में बीस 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 मिनट का टाइम रहेगा, यानी वह एक घंटा मिलेगा आपको और एक सौ मार्क्स का एग्ज़ाम होगा, एक सौ क्वेश्चन रहेगा। प्रीलिम्स प्रीलिम्स क्वालिफाई करने के बाद आपका दूसरा स्टेज आता है मेंस। मेंस जो होगा आपका टोटल ढाई सौ मार्क्स का होगा। ढाई सौ मतलब कि आपका दो सौ का हो जाएगा, जिसमें रीजनिंग कंप्यूटर एप्टीट्यूड होगा, जिसमें आपको मैक्सिमम पचास मार्क्स का होगा और इसमें पचास मिनट मिलेगा। उसके बाद आपको आपको डाटा एनालिसिस एंड इंटरप्रेनेंस रहेगा, जिसमें आपको तीस क्वेश्चन रहेगा, पचास मार्क्स का, ये पैंतालीस मिनट। जनरल रहेगा, इंग्लिश रहेगा, ये टोटल मिला के आपको दो सौ मार्क्स का होगा, एक सौ पचपन क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। और आपका टोटल जो तीन घंटा टाइमिंग रहेगा एग्ज़ाम का। और उसके बाद एक होगा डिस्क्रिप्टिव पेपर, एक होगा आपका डिस्क्रिप्टिव पेपर, और डिस्क्रिप्टिव पेपर जो है आपका इसमें लेटर राइटिंग या ऐसे रहेगा, जिसमें फिफ्टी मार्क्स का रहेगा। टोटल जो होगा आपका एग्ज़ाम टू फिफ्टी मार्क्स का होगा, यानी कि तीन घंटा तीस मिनट का होगा टोटल, ठीक है। फाइनली उसके बाद क्या होगा, आपका फेज़ थ्री होगा। फेज़ थ्री में साइकोमेट्रिक टेस्ट होगा, एक एक होगा ग्रुप एक्सरसाइज और इंटरव्यू होगा। और साइकोमेट्रिक टेस्ट में क्या होगा आपका, एक ग्रुप एक्सरसाइज होगा और उसके बाद इंटरव्यू थर्टी मार्क्स का, टोटल हो जाएगा आपका फिफ्टी मार्क्स का, ठीक है। उसके बाद आपका फाइनल किया जाएगा, फाइनल सिलेक्शन होगा, और फाइनल सिलेक्शन होने के बाद आपका इस तरह से टोटल मार्क्स होगा, नॉर्मलाइजेशन सब करके जो कट ऑफ होगा वो बनेगा, आपका रिजल्ट आएगा। तो आप लोग जोश से इस फॉर्म को भरें अच्छे से और मेहनत करें और अपने फैमिली को थोड़ा सा प्राउड फील कराएं दोस्तों। और हम आप लोग के साथ इसमें हैं। कहीं भी कोई किसी तरह का फॉर्म भरने में दिक्कत हो तो आप इसमें कमेंट करें, आपके साथ हमेशा हम हैं, आपका अपना भाई। ठीक है दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो जानकारी तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आपको जो है फॉर्म भरने का प्रोसेस आपको नेक्स्ट वीडियो जल्द ही आपको अपलोड हो जाएगा। ठीक है, तो जय हिंद दोस्तों।